हेलो गाईज मैं हूँ विकास और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले ही अगर आपके पास सैमसंग का फोन है और आपको इप्लिकेशन इंस्टाल कर रहे हो तो आपसे कह रहा है इंस्टाल अन्नोन एप्स तो उसकी सेटिंग कैसे करें आईए जानती है इसके लिए आपको जाना पड़ता है फोन की सैटिंग्स में अपने फोन में सैटिंग्स को ओपन करें नीची की तरफ आईए आपको मिलेगा यहाँ पे एक ओप्सन जिसका नाम होगा बायोमेट्रिक एंड सिक्योर्टी इसे ध्यान से देख लीजिए आपको इसपे टैज करना है नीची की तरफ आपको आना है आपको मिलेगा यहाँ पे install unknown apps इसपे टैज करें यहाँ पे आपको जो एप की permission चालू करनी है उसे देखें यहाँ पे हर आपकी अलग-अलग होती है main होता है google chrome whatsapp या जहां से भी आप कर रहे हैं download या जहां से भी application आया है उसकी चालू करने पड़ेगी मान लिजे मैंने google chrome से कोई application डाउनलोड किया तो मैं google chrome पे touch करूँगा और इसे चालू कर दूँगा यह मेरा पहले से चालू है आप किसी और का भी कर सकते हैं और एक चीज और आपको file manager का भी जरूर करना है file manager यानि my files का भी चालू करिएगा और आपकी दिक्कट ठीक हो जाएगी और आपका जो application है वो install हो जाएगा शायद आप समझ गए होंगे वीडियो पसंद आई है like करें कोई सवाल है कमेंट करें